हाँ एवरीवन, Assalamualaikum, welcome back to my channel. आज मैं शेयर करने जा रही हूँ एक ऐसी recipe जिसका नाम सुनते ही मुंह में पानी आ जाता है और ख़ास तौर से ये सर्दियों में ही बनाया जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस recipe को बनाना। इस recipe को बनाने के लिए हमने यहाँ पे देखिए मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है, अदरक का दो इंच का टुकड़ा है, चार हरी मिर्च, लहसुन आठ से दस, सफ़ेद काली मिर्च हमने लिया है और दो मीडियम साइज़ का प्याज लिया है रेड वाला। और यहाँ पे सौ ग्राम मटर के दाने हैं, फ्रेश मटर यूज करिएगा। और सौ ग्राम मेथी का पत्ता लिया हमने, जिसको हमने धोकर और उसकी पत्तियाँ जो है हमने तोड़ ली है। और सर्दी के मौसम में मेथी के पत्तों से बहुत सारी डिशेज बनाई जाती हैं। तो चलिए अब दूसरे प्रोसेस की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे मैंने जो प्याज लिया है ये रेड वाली प्याज है, हमें वाइट चाहिए था, वाइट नहीं था इसलिए हमने रेड वाली भी ले ली है। और ये ग्रीन वाला प्याज का हरा वाला जो पार्ट होता है वो हमने ले लिया है यहाँ पे, तो इसको हमने काट लिया है। अब एक कढ़ाई में प्याज और टमाटर डाल देते हैं और गैस ऑन है। अब हम इसमें सफ़ेद वाला काली मिर्च जो है वो भी हम इसमें डाल देते हैं, प्याज भी डाल देते हैं रेड वाला, और साथ ही हम अदरक का टुकड़ा भी इसमें ऐड कर देते हैं, लहसुन और हरी मिर्च ये भी हम इसमें डाल देते हैं। अब हम इसमें डालने वाले हैं काजू, आठ से दस काजू हमने लिया है तो ये भी हम इसमें ऐड कर देते हैं। और साथ ही हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे डेढ़ cup पानी, और पानी डालने के बाद हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसका लिड लगा देंगे। दस मिनट के लिए इसको हम पकने देंगे। अब मैंने एक भगोने में पानी ले लिया है, आधा भगोना। अब उसमें हम मटर डाल देते हैं। पानी थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, ऐसे ही हम इसमें मटर डाल देंगे। और यहाँ पे हम मेथी का पत्ता जो हमने तोड़ के रखा था वो भी हम इसमें डाल देते हैं और फ्लेम को हम हाई कर देंगे। और इसी बीच हम इसमें चीनी डालेंगे एक छोटा चम्मच। चीनी इसलिए डालते हैं कि ताकि इसका कलर जो है ना डार्क ना हो, ये वैसे ही ग्रीन रहेगा। अब इसको हम मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद हम इसका ढक्कन लगा देंगे जब तक कि हमारा मेथी और मटर जो है एक बॉयल ना आ जाए इसमें। अब यहाँ पे देखिए बॉयल आ चुका है, एक मिनट हो चुका है, तो हम गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देते हैं। अब यहाँ पे हमने ठंडा पानी लिया है, उसमें हमने आइस के क्यूब भी डाल दिया है। इसमें हम मेथी और मटर दोनों डाल देते हैं ताकि ये ज़्यादा डार्क ना हो और इसका कलर जो है वैसे ही ग्रीन रहे। और इसको डालने के बाद हम इसको ठंडे पानी से एक बार और धोएंगे और दोबारा से इसको छान कर निकाल लेंगे। तो ये है हमारा सेकेंड प्रोसेस। अब मैंने जो काजू, प्याज और टमाटर जो हमने बॉईल किया था ये बॉईल हो चुका है, तो टमाटर का हम स्किन निकाल लेते हैं और इसको ठंडा होने के बाद हम इसका मिक्सी जार में डालकर इसका एक पेस्ट बना लेंगे। बहुत बारीक पेस्ट बनाना है।
और अब हमने गैस पे एक कढ़ाई रखा है, अब उसमें डाल देते हैं रिफाइन ऑयल। आप मस्टर्ड ऑयल यूज़ नहीं करिएगा। तो यहाँ पे हमने लिया है Hing 1 पिंच, स्याह ज़ीरा आधा छोटा चम्मच, दालचीनी का टुकड़ा, बड़ी इलायची, चार लौंग, एक तेज़पत्ता। तो हमारा तेल जो है गर्म हो चुका है, इसमें हम सारे मसाले डाल देते हैं। ऑयल आधा कप हमने डाला था। तो जैसे ये थोड़ा सा मसाला जो है क्रैकल हो जाएगा, उसमें हम प्यूरी डाल देंगे जो हमने पीस के रखा था और इसका ढक्कन लगा देंगे। फ्लेम को मीडियम रखना है और इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च और आधा छोटा चम्मच गरम मसाले का पाउडर डालेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डालते हैं, क्योंकि पहले भी हम इसमें नमक डाल चुके हैं। दो तीन हरी मिर्च डाल लीजिए आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, जितना आपको तीखा खाना है। अब मसालों को मिक्स कीजिए और मिक्स करने के बाद इसका ढक्कन लगा देंगे सात से आठ मिनट के लिए, जब तक कि हमारा मसाला जो है अच्छे से भून ना जाए। और यहाँ पे मसाले जो है हमारे भून चुके हैं, तब हम इसमें डाल देते हैं आधा कप दही। दही को फेंट के डालना है और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दही से जो है बहुत ही अच्छा टेक्सचर आता है मसालों में। तो इसको मिक्स करने के बाद हम इसका ढक्कन लगा देंगे। दो से तीन मिनट के लिए फ्लेम को लो ही रखना है। और ये दो से तीन मिनट हो चुका है, तो हमारे मसाले भुन चुके हैं। तो इस स्टेज पे हम इसमें मेथी और मटर दोनों ऐड कर देंगे और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मेथी मटर जो है हमने बॉईल किया था ना, तो उससे इसका कड़वापन एक तो निकल जाता है। तो ये प्रोसेस आप ज़रूर करिएगा। अब हम इसका ढक्कन लगा देते हैं और इसको पकने देते हैं दस मिनट के लिए। ये दस मिनट हो चुका है। ये देखिए हमारा मेथी मटर जो है अच्छे से कुक हो चुका है। तो अब हम इस स्टेज पर डालने वाले हैं फ्रेश मलाई एक कप। इसको भी हमने अच्छे से फेंट लिया था, ये घर की मलाई थी। अगर मलाई ना हो आपके पास तो आप फ्रेश क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं। अगर मलाई है तो वो सबसे बेहतर है आपके पास। तो इसको डालने के बाद हम दो मिनट इसे पकाएंगे ढककर लो फ्लेम पे। इसको सिर्फ दो से तीन मिनट ही कुक करना है, वरना ओवर कुक होगा ना तो इसका टेस्ट जो है ना थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। तो ये रही आज की हमारी मखमली methi matar malai, बिल्कुल ढाबा और रेस्टोरेंट स्टाइल। तो चलिए अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। देखिए बहुत ही अच्छा कलर आया है। इसका कलर जो है ना बिल्कुल चेंज नहीं हो। अगर इसमें हम हल्दी वगैरह डाल देते ना, लाल मिर्च, तो इसका कलर जो है ना रेड हो जाता। तो आप देख सकते हैं इसका कलर बिल्कुल परफेक्ट आया है। और थोड़ा सा और क्रीमीपन और टेस्ट बढ़ाने के लिए इसमें ऊपर से थोड़ा और क्रीम हम इसमें डाल देते हैं। तो ये रही आज की हमारी recipe मखमली methi matar malai. कैसी लगी आपको? अगर recipe अच्छी लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरे वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करना ना भूलें। और आपके एक लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है आपके लिए अच्छी अच्छी recipe बनाने का। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल के आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाली हर नई recipe का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और आपने अभी तक हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ फॉलो कर लें। प्रोफाइल लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई recipe के साथ। Thanks for watching.